हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए घंटी को जुरूर बजाएए जिससे हमारे आने वाली नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए ओम नमशिवाय भक्तों भक्तों आज हम कथा सुनेंगे भोले नात और एक लकड़ हारे की किसी गाउं में एक लकड़ हारा रहता था जो बहुत ही निर्धन था धैनिक जीवन की आवशिक्ताएं कठनाई से पूरी होती थी उसके अत्रिक्त उसके घर में उसके माँ ही थी पिला थी और बिमार रहा करती थी एक बार संयोग वस उसकी मां गंभीर रूप से बिमार हो गई अब निर्धनता के कारण उनका उक्चार कराने की छमता उस लकड़ हारे में नहीं थी ऐसे में पडोस के एक सेट के यहां शिप पूरान का पाठ चल रहा था तो उसमें कथा वाचक बता रहे थे कि जब कोई सहारा ना हो तो तब भोले नात मनुश्य का अंतिम सहारा होते हैं वे दीन दयाल हैं दीना नात हैं दीन बंधु हैं जो मन एम नियम से उन्हें ध्याता है उसका बेड़ा पार कर देते हैं भोले नात बहुत ही भोले हैं किसी पर भी कभी भ परसन हो जाते हैं यह बात उस अकड़ हारे के मन में समा गई गाउं के मंदिर में गया लेकिन वहां अधिक भीड होने के कारण वह अनपड उनसे कुछ ना कह पाया क्योंकि उसे तो यही लगता था कि भूले को तो शब्द की भाषा ही समझाती है अब उस बेचारे को क्या प अपने पश्वों को चराने के लिए और कुलहाडी को लेकर नित्य की भाती जंगल की और बढ़ गया वह लकड़ी काटने की बजाए अपने पश्वों को चरने के के लिए छोड़कर एक पेड के नीचे बैठकर ओम नमस्शिवाय, ओम नमस्शिवाय, ओम नमस्शिवाय का जाप करने लगा, मन रमने लगा, शांती उतरने लगी तो उसने प्रवाह तेज कर दिया, कब शाम हो गई पता ना चला, देर शाम उसे घर की सुधाई तो चला गया, मन में शांती थी, लेकिन घर जाकर मा की हालत देखी तो पुनह अपने दुर दिनों पर रोना आ गया क्या करें यह विचार करते करते भूखे पेटी हिस हो गया अगले दिन उठा तो अगले दिन उठा तो नित्त क्रियाओं से स्वैम निपट कर एवं माता जी को खाना पीना खिला कर फिर जंगल की ओर रवाना हो गया आज फिर उसने वही क्रिया दोहराई आज फिर उसे बहुत शान्ती मिल रही थी सहसा उस जाप की अवस्था में उसे मा का ध्यान हो आया तो उसकी शान्ती भंग हुई और आख खुल गई बेचैनी में इधर उधर निहारते ठीक उस पेड़ के सामने जाडियों में उसे लगा कि कोई खड़ा हुआ है वे चोकन्ना हुआ लाठी उठाई और उस दिशा में आवाज देता हुआ आगे बढ़ने लगा कौन है उधर कौन है लेकिन प्रति उत्तर कुछ नहीं मिल रहा था पास जाकर देखा तो महा मंदिर जैसी शिप प्रतिमा नजर आई वे हैरान हो गया कि प्रति दिन का आना जाना था लेकिन आज से पहले उसने प्रतिमा नहीं देखी थी लेकिन उसने भोले नात के समक्ष अपनी याचना प्रिस्तुत की और जैसे मंदिर में लोग फूल फल चढ़ा कर जाते हैं ठीक वैसे ही उसने पेड़ों से कुछ फूल तोड़कर अर्पित कर दिये और फिर उसने लकडी का गठर उठाया और पुश्वों को लेकर घर चल अब यह उसका नित्य का नियम हो गया था वह भूले नात के समक्ष बैठकर उनसे याचना करता और शिमनाम का जाप करता साथ ही उन्हें फूल फल अर्पित करके छाम को लकडियों और पशुओं के साथ वापिस आ जाता कुछ दिनों बाद उसकी बिमार माचल बसी और जा अपने दुख में वह सब कुछ भूल गया और जैसे तैसे उसने मा का अंतिम संस्कार किया दो चार दिन के पश्चात अपने नित्य जीवन में व्यस्त हो गया पशुओं में बैचेनी देखकर उसे ध्यान आया कि इनकी बेकद्री हो गई सो उसने ठाना कि इन्हें जंगल म फिर से घुमाना शुरू करेंगे अगली सुबह वै कुलाडी और पुश्वों को लेकर जंगल की और चल दिया जंगल में पहुँचकर उसने वह शिप प्रतिमा को देखकर बढ़क उठा उनके सामने जाकर बोला कि तू सब का बेड़ा पार करता है लेकिन तूने मुझ न जिर्धन के साथ यह अच्छा ना किया तू अमीरों का और उची जाती वालों का ही भगवान हो सकता है मेरा नहीं और मारे क्रोध के उसने भोले नात की पेट पर दो लाठी दे मारी अनगिनत अब शब्द बोले लेकिन उसका क्रोश शांत नहीं हुआ जैसे तैसे वह घर और अगले दिन फिर उसने लाठी और अब शब्दों की बोशार कर दी आव तो उसने इसका नियम बना लिया ना आंधी देखी ना तूफान देखा ना भूख देखी और ना प्यास जानी उस लकड हारे ने अपनी शारी शक्ति कोशने में ही लगा दी भोले नात उसके रो खान ह aún hoa then सो बोला वक्ती कैसी भक्ति किस की भ zwischen तिम तो लाठी के यहार हो कमर तूटी तो आये पहले याशना कर रहा था तब ध्यानना दिया मेरी माचल ब्सी तुम्हारे कारन कितने दिनों से दो वक्त की रोटि नहीं खापाया तब ध्यान ना आया आज का मर टेड़ी हो गई तब आना हुआ पहले ही पता होता तो पहले दिन से ही लाठी हाथ में ले ले लेता बोले ना तुसकी बात संते हुए मुस्कुराते हुए बोले बस कह तो सही रहे हो लेकिन दो बात सुनो पहली तो यह कि मेरे कारण तुम्हारी मात तुम्हें घर की एक अलमारी फोड़ने को कहा था और तुम्हें लगातार भूखा देखकर मुझसे रहा नहीं गया सो तुम्हें याद दिलाने आ गया कि बेटा मेरी कमर का पीछा छोड़ और घर जाकर उस अलमारी को फोड़ो यह सुनकर लकड़ारा का गुस्सा को शांत हुआ फिर भी बड़बडाता हुआ वहां से वह चला गया घर पहुँचकर उसने वह अलमारी तोड़ी तो मारे हैरानी के बेहोश हो गया देर बाद होश आया तो अलमारी को ढाक कर जंगल की और दोड़ लगा दी नियत स्थान पर पहुँचकर उसने भोले नात को पुकारा परंतो भोले नात तो अंतरध्यान हो गए थे तो उसने फिर लाटी उठाई और बोला की लातों के भूत बातों से नहीं मानते और यह कहकर जैसे ही मारने को हुआ बोले नाज सामने प्रकट हो गए और बोले रुक रुक बेटा तू तो आराज हो जाता है बता तो सही अब क्या बात है लकडहरा बोला कि आ गए जानता था ऐसे तो तुम आओगे नहीं लेकिन ये बताओ कि मुझसे किस जन्म का बदला ल जाएगी बताओ अब इस तरह से बदला लोगे मुझसे बोले ना फिर उसकी बातें को सुनकर मुस्कुराते हुए बोले अरे बेटा वो सब धन तेरा है बहुत पहले जब तेरे पिता जी जिन्दा थे तो एक चोरों का गिरो चोरी करके तुम्हारे घर के पास रुका था लेकिन पीछा करते सैनिकों के कारण वे सब धन तुम्हारे पिता के पास अमानत के तोर पर छोड़ कर भागते हुए मारे गए थे तेरे पिता मेरे बड़े भक्त थे और निष्ठावान व्यक्ति थे सो उन्होंने कभी उस धन को हाथ नहीं लगाया और अलमारी के पीछे शिपा दिया था यह धन भी मैंने तुम्हारे पिता के पास पहुँचवाया था तो अब तुम उसका भोग करो डरे हुए लकड़ हारे ने भोले नात को धमकी दी की ठीक है जाता हूं लेकिन अगर कुछ हुआ ना तब देखना तुम्हारा क्या हाल करता हूं वे चलने नात को छेड़ने लगी बोले नात भी कसमसा कर रह गए तो माता पार्वती ने प्रशन किया नात मजाक से हटकर इस अनोखी लीला का रहस्त तो समझाईए आपने इस भक्त का उधार तो किया परंतु नई लट भक्ती को मानेता दे दी अब क्या इसका अनुसरन नहीं होने लगेगा बोले नात बोले की यह प्रण प्रिय यह लट भक्ती देखने में जितनी असान लग रही है उतनी है नहीं बात यहां भी वही है जो साधायन और प्रशलित भक्ती की चरम सीमा पाने पर मिलती है मन के भाव बहुत ही प्रवल है और भक्त के मन में सिवाए मेरे अन किसी पदार्त का समर्ण नहीं है तब क्रिया सोरूप फूल चड़ाओ या लठ मुझे तो उध्धार करना ही था और दूसरी बात उसकी नित्ता पहले फल फूल चड़ाने की और बाद में लठ मानने की फिर चाहे आंधी आए या तूफान भरा पेट हो या खाली दुख हो य अगर आपको यह कता पसंद आई हो तो कमेंट में ओम नमशिवाय वशे लिखें और इस कता को अधिक से अधिक शेयर करें और हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करें जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है ओम नमशिवाय भक्तों झाले भक्तों